हेलो प्यारे मित्रों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel anoop study में। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग लेसन नंबर फाइव, पंद्रह शुरू करेंगे, ठीक है, फिफ्टीन शुरू करेंगे। क्या नाम है उसका? प्रकाश का गोलीय दर्पणों पर परावर्तन। जो प्रकाश का परावर्तन होगा कहाँ पे? गोलीय दर्पण पे। और चूंकि जनरली जो प्रकाश का जो पूर्ण परावर्तन होता है वो कहाँ पे होता है? गोलीय दर्पणों पे। यानी बढ़िया से जो परावर्तन होगा वो गोलीय दर्पण यानी चिकने सतहों से होगा, ठीक है ना। कि जो दीवार से परावर्तन होता है इसे हम लोग संपूर्ण परावर्तन या परावर्तन नहीं बोलते हैं उसे, ठीक है, उसे विसरण बोलते हैं। लेकिन जो हम लोग का आज पढ़ेंगे जो परावर्तन, वो किस पे पढ़ेंगे? तो गोलीय दर्पणों पे, यानी चिकने पृष्ठों पे। तो सबसे पहले हम लोग दर्पण समझ लेते हैं, गोलीय दर्पण क्या होता है, ठीक है। गोलीय दर्पण, गोलीय दर्पण, तो जो गोलीय दर्पण होता है, ठीक है, जो गोलीय दर्पण होता है ये किसी खोखले कांच के गोले का कटा हुआ भाग होता है। जैसे ये कांच का कोई खोखला भाग है, ठीक है, ऐसे, तो इसका एक कटा हुआ भाग होता है। अब काट दे तो दो टुकड़ों में बट गया, ठीक है। अब जो इसका टुकड़ा है, अब इसके किसी एक परत पर, या तो इसके ये अंदर वाली परत पर या तो बाहर वाली परत पर, जैसे ये टुकड़ा हो गया, इसका एक टुकड़ा हो गया ये, ठीक है, ये हमारा क्या हो गया, इसका टुकड़ा हो गया। ये इस साइड वाला है और इस साइड को लेंगे तो ऐसे हो जाएगा ये वाला, ऐसे, ठीक है। तो ये जो खोखले कांच का कटा हुआ भाग है, इसके किसी एक परत पर, जैसे इस वाले परत पे चांदी का या पारा का क्या करेंगे, लेप लगा देंगे। चांदी का या तो पारा का क्या लगा देंगे, लेप लगा देंगे। किसका? चांदी का या पारा का। चांदी या पारा का क्या करते हैं, लेप लगा के और इस पर लाल आयरन का ऑक्साइड चढ़ा देते हैं। लाल रंग के, लाल रंग का जो आयरन ऑक्साइड होता है, आयरन ऑक्साइड, लाल रंग के आयरन ऑक्साइड का क्या करते हैं, इस पे परत चढ़ा देते हैं ऊपर से, जिससे क्या होता है, ये वाला जो साइड होता है ना, ये वाला साइड, ये वाला साइड क्या हो जाता है, चमकदार हो जाता है, ठीक है। अब प्रकाश का परावर्तन हो जाता है। जब भी इस पे प्रकाश डालेंगे ये प्रकाश ऐसे मुड़ जाएगा, कैसे भी प्रकाश डालेंगे उसका क्या हो जाएगा, परावर्तन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, परावर्तन हो जाएगा, ठीक है।
तो यही पढ़ना है हमें, प्रकाश का परावर्तन गोलीय पृष्ठों पे, गोलीय दर्पणों पे। तो जो हमारा गोलीय दर्पण की परिभाषा कोई भी पूछे तो क्या बताएंगे कि जो गोलीय दर्पण होता है वह किसी खोखले कांच के गोले का कटा हुआ भाग होता है, ठीक है, कटा हुआ भाग होता है, जिसके एक परत पर, किसी एक परत पर, या तो उसके बाहरी परत पर या इसके अंदर, ये जो अंदर वाला परत है, इस परत पे क्या करते हैं, चांदी या पारा का क्या करते हैं, लेप लगा देते हैं और उस पे लाल रंग के आयरन ऑक्साइड का क्या करते हैं, परत चढ़ा देते हैं, जिससे उसका एक सतह क्या हो जाता है, चमकदार हो जाता है, जिसपे हम लोग प्रकाश डालते हैं तो उस प्रकाश का क्या हो जाता है, परावर्तन हो जाता है, ठीक है। तो इसे हम लोग बोलेंगे गोली दर्पण। तो गोली दर्पण बता देंगे आप लोग कि गोली दर्पण किसी खोखले, ये अंदर ये एकदम खोखला है, ये खोखला भाग है, ठीक है, ये खोखला है, क्या है, खोखला है, और ये क्या है, हमारा कांच है। तो किसी खोखले कांच का कटा हुआ भाग ही हमारा क्या होता है, गोली दर्पण, जिसके एक परत पर, या तो बाहरी परत पर या ऊपरी परत पर, ऊपरी परत पर, ऊपरी परत पर या इसके निचली परत पर, निचली परत पर क्या करते हैं, चांदी या पारा का लेप लगा के और उस पर लाल रंग का आयरन ऑक्साइड चढ़ा देते हैं, जिससे उसका एक भाग क्या हो जाता है, परावर्तक बन जाता है, जिसपे हम लोग प्रकाश का परावर्तन का अध्ययन करते हैं, उसे क्या बोलते हैं, गोली दर्पण। अब यहाँ पे देखिए हमारा जो कटा हुआ भाग था, इसे दो तरह का दर्पण बना है। एक तो हम लोग बाहर साइड लेप लगाए हैं तो एक दर्पण बना है, और एक अंदर साइड लेप लगाए हैं तो दर्पण बना है। इसका मतलब जो हमारा गोली दर्पण है उसका भी टाइप्स होते हैं, उसके भी भाग होते हैं। तो कितने होते हैं, दो होते हैं। यानी जो हमारा गोली दर्पण है, गोलीय दर्पण, वो कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के। कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के। पहला कौन सा होता है, अवतल दर्पण, अवतल दर्पण, अवतल दर्पण। और दूसरा जो हमारा होता है वो क्या होता है, दूसरा उत्तल दर्पण। समझ में आया? यानी जो हमारा गोली कांच था इसको काटे हैं तो दो दो प्रकार का हमने दो प्रकार से लेप लगाया, एक ऊपरी सतह पर एक निचली सतह पर, जिससे हमारे दो दर्पण बने। तो एक को इसमें से किसी को अवतल बोलेंगे तो किसी को उत्तल। किसको अवतल बोलेंगे और किसको उत्तल उसको समझिएगा। तो अवतल दर्पण उसे हम लोग कहेंगे, ठीक है, अवतल दर्पण उसे कहेंगे कि बताएंगे आप लोग कि गोली कांच के खोखले का कटा हुआ वह भाग, ठीक है, कटा हुआ वह भाग जिसके उभरे हुए सतह पर, उभरे हुए सतह पर, ये हमारा उभरा हुआ सतह है ना, इसके उभरे हुए सतह पर क्या किया जाता है? पालिश किया गया होता है। यानी अवतल दर्पण वह दर्पण होता है जिसके उभरे वाले उभरे हुए सतह पे क्या होता है? पालिश किया हुआ होता है। किस चीज का? चांदी या पारे का लेप लगा के उस पर लाल रंग का आयरन ऑक्साइड चढ़ा देते हैं, ठीक है, पालिश किया हुआ होता है, उसे हम लोग बोलते हैं क्या? अवतल दर्पण, अवतल दर्पण। और उत्तल दर्पण जिसके दबे हुए भाग पे पालिश किया गया होता है, यानी उत्तल दर्पण में कह देंगे कि जिसके दबे हुए भाग पे क्या होता है? पालिश होता है। किस भाग पे? दबे हुए भाग पे, यानी हमारा दबा हुआ भाग पालिश किया गया हो तो वह दर्पण होगा उत्तल दर्पण, और उभरा हुआ भाग पालिश किया गया हो तो वह दर्पण होगा हमारा कौन सा दर्पण? अवतल दर्पण। इतनी बात समझ में आई है सबको? इतना क्लियर है? ठीक है, चलिए आ, थोड़ा हम लोग समझ लेते हैं चिन्ह परपाटी का नियम, ठीक है। क्या समझ लेते हैं? चिन्ह परपाटी का नियम जो आपके लिए फायदेमंद होगा। चिन्ह परपाटी का नियम बस यही कहते हैं, यहीं पे समझ लीजिए, थोड़ा इसे मिटा दे, इतना समझ में गया ना। थोड़ा चिन्ह परपाटी का नियम समझ लेते हैं कि चिन्हों को कैसे रखेंगे, ठीक है। तो इसको नोट कर लीजिएगा। दर्पण हमारे दो प्रकार के होते हैं, गोली दर्पण समझ गए, गोली दर्पण कितने तरह के होते हैं? दो तरह के, अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण, ठीक है, अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण। थोड़ा गोली दर्पण से संबंधित परिभाषा पढ़ लेते हैं, उसके बाद से चिन्ह परपाटी का नियम उसे आप लोगों को और बढ़िया तरीके से समझ में आएगा, ठीक है। तो इतना नोट कर लीजिएगा। देखते हैं क्या गोलीय गोलीय दर्पण से संबंधित संबंधित कुछ परिभाषाएं, ठीक है, कुछ परिभाषाएं। देखिएगा, गोली दर्पण से संबंधित कुछ परिभाषाएं में पहला समझिएगा। पहला हम लोग सबसे पहले पढ़ते हैं ध्रुव के बारे में। किसके बारे में? ध्रुव के बारे में। अब वो दर्पण को, कोई सा भी दर्पण हो सकता है, अवतल दर्पण समझिए या उत्तल दर्पण। आप लोग किसी दर्पण को बना लीजिए, जैसे मान लीजिए हम अवतल दर्पण को बना लेते हैं। अवतल दर्पण किसे कहते हैं? जिसके उभरे हुए भाग पे क्या किया गया होता है? पालिश किया गया होता है, ठीक है। ये हमारा हो गया क्या? दर्पण। तो ध्रुव बताएंगे, ध्रुव की परिभाषा आपसे जो पूछे या ध्रुव आपको कोई कहे कि समझाइए ध्रुव के बारे में, तो आप लोग जो कहेंगे कि जो दर्पण होता है वो कोई सा भी दर्पण हो, अवतल दर्पण हो या उत्तल दर्पण, या आप सीधे सीधे एक शब्दों में कह सकते हैं कि जो गोली दर्पण होता है उस गोली दर्पण के जो परावर्तक पृष्ठ होता है, ये परावर्तक पृष्ठ है, इधर हमने लेप लगाया तो इस, इस साइड से ही परावर्तन होगा प्रकाश का, तो परावर्तक पृष्ठ के मध्य भाग को जो उसका सेंटर पॉइंट होगा उसे हम लोग क्या बोलते हैं? ध्रुव बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ध्रुव कहते हैं। और इसको किसे डिनोट करते हैं? पी से। किसे डिनोट करते हैं? पी से।
तो ये वाला टाइप क्लियर हुआ, ठीक है। किसको क्या, इसको क्या कहते हैं? परावर्तक पृष्ठ के, परावर्तक पृष्ठ के मध्य बिंदु को, मध्य बिंदु को। एक लाइन में समझ गए किसे कहते हैं। और यहां देख लिए, ये जो दर्पण है इसका परावर्तक पृष्ठ है, इसके मध्य बिंदु को हम लोग क्या बोलते हैं? ध्रुव बोलते हैं। समझ में आया? चलिए दूसरा बात करते हैं वक्रता केंद्र के। वक्रता, वक्रता केंद्र, वक्रता केंद्र, वक्रता केंद्र क्या होता है? तो ये जो हमारा दर्पण है ये कैसा है? एक ये जो गोली दर्पण है, अवतल दर्पण, ये एक खोखले गोले कांच का बना होता है ना। क्या होता है? ये जो दर्पण है हमारा, यह एक खोखले कांच का बना होता है, यानी इसको ऐसे आगे बढ़ाएंगे ना तो ये क्या बनेगा? एक गोला बनेगा। क्या बनेगा? एक वृत्त, वृत्त टाइप का बनेगा, ठीक है। तो भाई वृत्त है तो उसका एक केंद्र होता है, वृत्त है तो इसका क्या होगा? एक केंद्र होगा। क्या होगा? केंद्र होगा, ठीक है। जब केंद्र होगा तो यही हमारा दर्पण है, इधर से ये वाला पार्ट हमारा क्या है, यही वाला हमने दर्पण बनाया है। तो ये जो खो-, ये जो दर्पण है जिस खोखले गोले का बना होता है उसके केंद्र को ही हम लोग क्या बोलते हैं? वक्रता केंद्र बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वक्रता केंद्र। क्या बोलते हैं? वक्रता केंद्र। और इसको डिनोट करते हैं किससे? कैपिटल सी से। किससे डिनोट करते हैं? कैपिटल सी से, ठीक है। तो एक लाइन में इसकी क्या परिभाषा लिखेंगे कि खोखले गोले कांच के, खोखले गोले, खोखले गोलीय कांच के, खोखले या गोले, खोखले गोले कांच के केंद्र को, केंद्र को क्या बोलते हैं हम लोग? वक्रता केंद्र बोलते हैं। यानी खोखले गोले कांच के केंद्र को हम लोग क्या बोलते हैं? वक्रता केंद्र बोलते हैं। ये जिस जो भी दर्पण हो, जिस खो-, खोखले गोले कांच का क्या बना होगा, बना होगा, उसी के केंद्र को क्या बोलते हैं? वक्रता केंद्र बोलते हैं। इतनी बात समझ में आई है? चलिए अब हम लोग तीसरा बात समझते हैं, मुख्य अक्ष। क्या? मुख्य अक्ष। मुख्य अक्ष क्या होता है? ठीक है, मुख्य अक्ष को समझिए। तो देखिए जो हमारा दर्पण है इसका एक ध्रुव हमने समझ लिया कि ध्रुव किसे कहते हैं और वक्रता केंद्र किसे कहते हैं, इतना समझ गए ना। तो ध्रुव, ध्रुव क्या होगा, क्या होगा इसमें, यहाँ पे होगा ना, यानी इस खो-, परावर्तक पृष्ठ के मध्य बिंदु को हम लोग यहाँ पे पी होगा, हमारा ध्रुव होगा, ठीक है। तो वक्रता केंद्र और ध्रुव को मिलाने वाली जो सीधी रेखा है ना, इसको मिलाने वाली जो सीधी रेखा है, इसी को क्या बोलते हैं? इसी रेखा को क्या बोलते हैं हम? मुख्य अक्ष कहते हैं। इसी रेखा को क्या कहते हैं? मुख्य अक्ष कहते हैं। ठीक है, यानी ये हमारी जो रेखा निकल गई है इसे ये क्या बोलते हैं हम लोग? मुख्य अक्ष कहते हैं। क्या कहते हैं? मुख्य अक्ष। इसको क्या बोलते हैं? मुख्य मुख्य अक्ष, मुख्य अक्ष। ठीक है, मेन एक्सिस। तीन बातें समझ गए आप लोग। ध्रुव किसे कहते हैं? तो परावर्तक पृष्ठ के मध्य बिंदु को ध्रुव कहते हैं। और जो दर्पण है वो जिस खोखले कांच का बना होता है उसके केंद्र को हम लोग क्या बोलते हैं? वक्रता केंद्र बोलते हैं। और वक्रता केंद्र और ध्रुव को मिलाने वाली जो सीधी रेखा होती है उसे क्या बोलते हैं? मुख्य अक्ष। मुख्य अक्ष। तो इसकी एक लाइन में परिभाषा क्या लिखेंगे कि P यानी ध्रुव, P यानी ध्रुव और C मतलब वक्रता केंद्र, वक्रता केंद्र को मिलाने वाली रेखा, को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? क्या कहलाती है? मुख्य अक्ष कहलाती है। ठीक है, तो P और C यानी वक्रता, ध्रुव और वक्रता केंद्र को मिलाने वाली जो सीधी रेखा होती है उसे क्या बोलते हैं? मुख्य अक्ष बोलते हैं। इतनी बात समझ में आई है? चलिए अब अगला समझते हैं वक्रता त्रिज्या। चौथी पॉइंट क्या समझते हैं? वक्रता, वक्रता त्रिज्या, वक्रता त्रिज्या। इसको एकदम सब समझ जाएँगे ना तो सब क्लियर ऑटोमेटिक हो जाएगा। ठीक है, कुछ नहीं है, डायग्राम द्वारा समझिएगा। ध्रुव समझ गए, वक्रता केंद्र समझ गए, मुख्य अक्ष समझ गए। ठीक है, अब वक्रता त्रिज्या क्या होती है? तो जो हमारा वक्रता केंद्र समझ गए, वक्रता केंद्र और ये ध्रुव, इसी के बीच की ये जो दूरी है ना, ये जो लेंथ है, ये जो लेंथ है, इसी को क्या बोलते हैं? वक्रता त्रिज्या बोलते हैं। इसी को क्या बोलते हैं? वक्रता त्रिज्या। ठीक है, और इसको किससे दिखाते हैं? यानी यहाँ से यहाँ तक की दूरी को हम लोग क्या बोलते हैं? वक्रता त्रिज्या बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वक्रता त्रिज्या। और इसको किससे डिनोट करते हैं? कैपिटल आर से डिनोट करते हैं। किससे डिनोट करते हैं? कैपिटल आर से। तो क्या लिखेंगे? सी और पी के मध्य की दूरी क्या कहलाती है? यानी वक्रता केंद्र और ध्रुव के मध्य की दूरी क्या कहलाती है? वक्रता त्रिज्या कहलाती है। या आप ये कह सकते हैं कि जो गोलीय, गोलीय मतलब दर्पण है, वो अवतल हो गया या उत्तल दर्पण, वह जिस खोखले कांच का बना होगा ना, उसकी त्रिज्या को ही क्या बोलते हैं? वक्रता त्रिज्या। जैसे ये वृत्त है, वृत्त की त्रिज्या होती है आर, स्मॉल आर दिखाते हैं, लेकिन उसी को जब हम दर्पण में समझते हैं तो उसी आर को कैपिटल आर का आर में बदल देते हैं और उसका नाम होता है हमारा वक्रता त्रिज्या। वक्रता त्रिज्या, क्योंकि सेंटर और परिधि के बीच की दूरी को हम लोग त्रिज्या कहते हैं। उसी तरह वक्रता केंद्र और ध्रुव के बीच की दूरी हमारी क्या हो जाएगी? वक्रता त्रिज्या हो जाएगी। समझ में आया डायग्राम के थ्रू? चलिए इतना क्लियर हो गया। समझते हैं पांचवा नंबर, ठीक है, क्या समझते हैं? आ, फोकस बिंदु, मुख्य फोकस, मुख्य फोकस, मुख्य फोकस क्या होता है? मुख्य फोकस, ठीक है। अब समझिएगा मुख्य फोकस, मुख्य फोकस इस, इस वाले डायग्राम पे समझा रहे हैं, ठीक है। ये हमारा ध्रुव हो गया, हमारे यहाँ पे कहीं पे क्या होगा? वक्रता त्रिज्या सी होगी, और इसी दोनों को मिलाने वाली जो रेखा होगी हमारी क्या होती है? वो मुख्य अक्ष होती है। क्या होती है? मुख्य अक्ष होती है, ठीक है। तो देखिएगा, इस मुख्य अक्ष के समांतर जाने वाली किरणें, इस मुख्य अक्ष के समांतर जितनी भी किरणें जाएंगी, ठीक है, मुख्य अक्ष के समांतर जाने वाली किरणें अब यहां पे पड़ेगी तो उस किरण का क्या होगा? परावर्तन होगा। तो परावर्तन के बाद मुख्य अक्ष को जिस बिंदु पे काटती है ना, इस बिंदु पे काटा, इसी को बोलते हैं क्या? मुख्य फोकस। इसी बिंदु को क्या बोलते हैं? मुख्य फोकस। मुख्य फोकस क्या बोलते हैं? मुख्य फोकस। इस वाले बिंदु को क्या बोलते हैं? मुख्य फोकस। और इसको किससे डिनोट करते हैं? कैपिटल एफ से। किससे डिनोट करते हैं? कैपिटल एफ से। तो अब समझिएगा मुख्य फोकस क्या होता है। तो वक्रता केंद्र और ध्रुव, ये हो गया। इसको मिलाने वाली रेखा हमारा क्या हो गई? मुख्य अक्ष हो गई। यही डायग्राम यहाँ पे बनाया है, ठीक है। अब इस मुख्य अक्ष के समांतर जो भी किरण जाएगी ना, जो भी किरण जाएगी वह परावर्तन के बाद इस मुख्य अक्ष को जिस बिंदु पे काटेगी, अब यहां काटे, यहां काटे, यहां काटे, यहां काटे, जहां भी काटे या जहां मिलती हुई प्रतीत हो, यहां पे तो डायरेक्ट दिख रहे कट रहा है, लेकिन यही उत्तल दर्पण में जाएंगे ना, उत्तल दर्पण में तो जब ऐसे जाएगी तो ऐसे परावर्तन होता है तो लगता है ना वो ऐसे, समझ लीजिए यहाँ पे जैसे ये हमारा हो गया, ये हो गया हमारा उत्तल दर्पण, ये तो उत्तल दर्पण पे समझा रहे हैं, ठीक है। और ये हो गया हमारा मुख्य अक्ष, यहाँ पे हो जाएगा इसका सी और ये हो गया इसका पी, समझ रहे हैं। तो इस मुख्य अक्ष के समांतर जाएगी ऐसे किरण, ये किरण गई, अब ये परावर्तन होगी ना, तो परावर्तन होगी, ऐसे परावर्तन हो गई, तो यह मुख्य अक्ष को जिस बिंदु से आती हुई प्रतीत होती है, उसे ही क्या बोलते हैं? मुख्य फोकस। ऐसे देखेंगे ना उत्तल दर्पण में तो जाएगा, ऐसे प्रकाश परावर्तन हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे वास्तव में नहीं दिखता है, लेकिन हम लोग कल्पना करते हैं कि हाँ उसी बिंदु से ना वो प्रकाश की किरण आ रही है, जा रही है, तो परावर्तन होकर उसी बिंदु से आ रही है, आती हुई प्रतीत होती है, तो उसे क्या बोलते हैं? मुख्य फोकस। तो दोनों दर्पण पे आप लोग बता सकते हैं, या कोई पूछे तो आप लोग बताएगा ऐसे कि मुख्य अक्ष के समांतर जाने वाली किरणें परावर्तन के बाद जिस मुख्य अक्ष को जिस बिंदु पे काटती हैं या वहां से आती हुई प्रतीत होती हैं, उसे हम लोग बोलते हैं मुख्य फोकस। क्या बोलते हैं? मुख्य फोकस। ये दोनों बातें आपसे कहनी है, आप लोगों को कहनी है, ठीक है, कि कोई भी पूछे तो दोनों बातें कहनी है, आगे वाला समझेगा हाँ भाई बच्चा पढ़ा लिखा हुआ है, थोड़ा जानकारी रखता है, ठीक है। तो दोनों बातें कहना है कि मुख्य अक्ष के समांतर जाने वाली किरण परावर्तन के बाद मुख्य अक्ष को जिस बिंदु पे काटती है या जिस बिंदु से आती हुई प्रतीत होती है उसे बोलते हैं मुख्य फोकस। क्या बोलते हैं? मुख्य फोकस। समझ गए? तो लिख लीजिए, तो लिखने में बड़ा हो जाएगा, क्या लिख लीजिए, चलिए लिख लेते हैं। मुख्य अक्ष के समांतर जाने वाली, जाने वाली, इसको मिटा दें, इसको मिटा दें, चलिए लिख लेते हैं इधर, जाने वाली किरण, जाने वाली किरणें परावर्तन के बाद, परावर्तन के बाद जिस बिंदु पर, जिस बिंदु पर, जिस बिंदु पर मुख्य अक्ष को काटती हैं, जिस बिंदु पर मुख्य अक्ष को काटती हैं, काटती हैं, उसे क्या बोलते हैं? हम लोग फोकस बिंदु बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फोकस बिंदु। इतना क्लियर है? चलेगा, इतना समझ में आया तो इतना नोट करिएगा, पांच पॉइंट इतना नोट करिएगा, नोट कर लीजिए, एक बार फिर से दोहरा देंगे एक डायग्राम पे, ठीक है। इतना नोट हो जाने के बाद एक छठवां पॉइंट है हमारा, छठवां पॉइंट, और वो क्या है छठवां पॉइंट समझ लीजिएगा, यहाँ पे ऊपर लिख दे रहे हैं या चलिए इसको मिटा के लिख दे रहे हैं, ठीक है। इतना नोट कर लीजिए, जिसको नोट नहीं करना है वो वीडियो को पॉज करके शॉर्ट स्क्रीन कर लीजिए इतना का। चलिए अब एक लास्ट पॉइंट देख लेते हैं, ठीक है, एक लास्ट पॉइंट देख लेते हैं, वो क्या है हमारा, फोकस बिंदु हो गया, ये सब हो गया, ध्रुव, वक्रता केंद्र, वक्रता त्रिज्या, ये सब हो गया। अब बस एक समझना है हमें फोकस दूरी का, किसका? फोकस दूरी क्या होती है, तो वो भी सिंपल है। फोकस दूरी यानी जो हमारा छठवां है फोकस दूरी। फोकस दूरी क्या होती है? तो फोकस दूरी इसे उसे कहेंगे जिसे वक्रता केंद्र के लिए क्या बोलते हैं, सी और पी के बीच की दूरी को हम लोग क्या बोलते हैं, वक्रता त्रिज्या बोलते हैं ना। तो उसी तरह ये जो हमारा फोकस बिंदु है, फोकस बिंदु और इस ध्रुव के बीच की जो दूरी है, ये वाली जो दूरी है, इसी को बोलते हैं हम लोग क्या, क्या बोलते हैं, फोकस दूरी, फोकस दूरी। और इसको किसे डिनोट करते हैं, यानी ये जो फोकस है और ये जो ध्रुव है इसके बीच की दूरी को किसे क्या कहते हैं, फोकस दूरी, और इसको डिनोट करते हैं स्मॉल एफ से। यानी हम लोग कहेंगे कि एफ और पी के मध्य की दूरी, के मध्य की दूरी क्या कहलाती है हमारी, फोकस दूरी कहलाती है। तो इतनी बातें आप लोगों को याद रखना था किससे, गोली दर्पण से कुछ संबंधित परिभाषाएं से, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग एक रिलेशन निकालते हैं, यहाँ पे एक रिलेशन पूछता है, यानी जो हमारा वक्रता त्रिज्या है और ये जो फोकस दूरी है इसमें एक रिलेशन पूछता है, बस उसको समझ लीजिए। क्या, वक्रता केंद्र और फोकस दूरी में संबंध, फोकस दूरी में संबंध, ठीक है। यानी ये समझना है किसमें, वक्रता केंद्र और फोकस दूरी में संबंध। इसको आप लोगों को हाई स्कूल में प्रूफ किया है, क्या किया है, प्रूफ किया है, लेकिन हमें यहाँ प्रूफ करना नहीं है, बस फार्मूला जानना है, ठीक है। क्या जानना है, बस फार्मूला। तो जो हमारा फोकस दूरी होता है एफ होता है, ठीक है, वह वक्रता केंद्र सी का क्या होता है, आधा होता है। सी का क्या होता है, आधा। या यहाँ से सी बराबर निकालेंगे तो क्या आता है, टू एफ, यानी जो हमारी वक्रता त्रिज्या होती है और फोकस दूरी की कितनी होती है, दुगुनी होती है। क्या होती है, दुगुनी होती है। यही हमें फार्मूला बस याद रखना है। यही है वक्रता केंद्र और फोकस दूरी में संबंध। ये सी क्या है हमारा, वक्रता केंद्र है, और एफ क्या है, एफ क्या है, तो फोकस दूरी है। एफ क्या है, फोकस दूरी है, ठीक है। तो इसे रेज मार देने से थोड़ा दिक्कत हो जा रही है, भद्दा टाइप का लगने लग रहा है, तो हम लोग यहाँ पे लिख ही दे रहे हैं कि जहां, जहां क्या एफ जो है क्या है, फोकस दूरी है, फोकस दूरी, और सी क्या है हमारा, वक्रता त्रिज्या, वक्रता त्रिज्या है।
समझ में आया है? ठीक है, तो ये हमारा वक्रता केंद्र और फोकस दूरी में संबंध। इससे कुछ फार्मूले हैं यही, अरे इससे कुछ रिलेटेड आते हैं क्वेश्चन, या यही दे देगा कि वक्रता केंद्र और फोकस दूरी में संबंध है और चार ऑप्शन दे देगा जिसमें से एक सही रहेगा, या तो ये देगा या तो ये देगा। ठीक है, इन दोनों में से ये दोनों दिखे ऑप्शन में तो इसमें से कोई एक ही सही होगा। एक तो उलट पुलट के दे देगा, जैसे सी बराबर दे देगा एफ अपान टू दे देगा, या सी बराबर दे देगा टू अपान एफ, तो ये हमारे क्या है, गलत है। ऐसा होगा या ऐसा होगा, उसी को आप लोग टिक करिएगा, सही होगा। ठीक है, या इस पे न्यूमेरिकल आते हैं उसको कर लेंगे सॉल्व। ठीक है, जैसे दे देता है कि किसी दर्पण का वक्रता त्रिज्या यानी सी का मान देते दे देता है कि सी का मान 20 सेंटीमीटर है तो एफ का मान कितना होगा, तो इसका आधा होता है, कटा देंगे कितना हो जाएगा 10 सेंटीमीटर। या दे देता है कि फोकस दूरी हमारा कितनी है 5 सेंटीमीटर, तो वक्रता त्रिज्या होगी तो फोकस की दुगुनी होती है तो पाँच गुणे दो कर देते हैं, कितना हो जाएगा 10 सेंटीमीटर उसकी वक्रता त्रिज्या होती है। ऐसा पूछता है, छोटा छोटा ऑप्शनल में पूछ देगा, ठीक है, या तो उसमें रिलेशन पूछ देगा, या न्यूमेरिकल जब लोग सॉल्व करेंगे आगे तो उसमें आएगा। ठीक है, बड़े बड़े न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे तो उसमें भी इसका यूज होता है। तो इतना नोट कर लीजिएगा, इतना नोट कर लीजिए, समझ में आ गए। हमने छह पॉइंट समझा गोली दर्पण से कि ध्रुव क्या होता है, वक्रता केंद्र क्या होता है, वक्रता त्रिज्या, फोकस बिंदु, फोकस दूरी, मुख्य अक्ष क्या होते हैं, ये सबने समझा, और वक्रता केंद्र और फोकस दूरी में संबंध समझा। एक बार एक डायग्राम द्वारा इन सारे मतलब जितने भी छह टॉपिक्स थे गोली दर्पण से रिलेटेड, जितनी भी परिभाषाएं थी छह, उसको एक डायग्राम द्वारा एक ही जगह समझ लेते हैं। ठीक है, तो इतना नोट कर लीजिए, फिर उसको समझाते हैं। अब यहाँ पे समझिएगा, यही था हमारा डायग्राम ना, यानी ये हमारा गोली दर्पण है, इतना वाला पार्ट, ये वाला पार्ट हमारा क्या है, गोली दर्पण है, और इसको मैंने आगे डैश डैश बनाया है कि ये इस खोखले गोले कांच का बना हुआ है। ठीक है, तो हमने बताया था सबसे पहले किसके बारे में, तो ध्रुव के बारे में। ध्रुव के बारे में क्या हमने बताया था कि जो ये जो दर्पण होता है, ठीक है, इसके परावर्तक पृष्ठ के मध्य बिंदु को, इस परावर्तक पृष्ठ के मध्य बिंदु को क्या बोलते हैं, ध्रुव बोलते हैं, और इसको डिनोट करते हैं किससे, पी से। क्या बोलते हैं, ध्रुव। एक समझ गए। फिर वक्रता केंद्र समझे थे हमने कि वक्रता केंद्र क्या होता है, तो ये जो दर्पण है जिस खोखले गोले कांच का बना होता है उसी के केंद्र को क्या बोलते हैं, वक्रता केंद्र बोलते हैं, और इसको डिनोट करते हैं किससे, सी से। किससे डिनोट करते हैं, सी से, और इसको क्या बोलते हैं, वक्रता केंद्र, वक्रता केंद्र। उसके बाद से हमने क्या समझा था, मुख्य अक्ष। मुख्य अक्ष क्या था, तो वक्रता केंद्र और ध्रुव को मिला मिलाने वाली एक सीधी रेखा, वक्रता केंद्र और ध्रुव को मिलाने वाली एक सीधी रेखा थी। ऐसी रेखा को हम लोग क्या बोलते थे, मुख्य अक्ष। क्या बोलते थे, मुख्य अक्ष।
यही है, ठीक है। यहाँ पे वक्रता केंद्र है और ये ध्रुव है। इसी रेखा को क्या बोलेंगे? इस रेखा को मुख्य अक्ष। क्या बोलेंगे? मुख्य अक्ष। समझ गए? चलिए, तीन पॉइंट हो गया। ये हमारा पहला पॉइंट था, ये हमारा दूसरा पॉइंट था और ये हमारा तीसरा पॉइंट हो गया, ठीक है। चौथी पॉइंट पे हमने बताया था क्या कि ए, क्या बोलते हैं, वक्रता त्रिज्या। वक्रता त्रिज्या यानी वक्रता केंद्र और ध्रुव के बीच की दूरी को क्या बोलते हैं? वक्रता त्रिज्या। यानी ये वाली जो दूरी है इसी को बोलते हैं वक्रता त्रिज्या और इसको डिनोट करते हैं किससे? आर से। इसको क्या बोलते हैं? वक्रता त्रिज्या। ये हमारी कौन सा कौन सा है? चौथा है, चौथी बात थी गोली दर्पण से संबंधित कुछ परिभाषाएं में। चार समझ गए। उसके बाद से हमने कहा था कि इस मुख्य अक्ष के समांतर जाने वाली किरणें, ठीक है, मुख्य अक्ष के समांतर कोई भी किरण जाए, ये गई किरण, ये, ठीक है, ये आर जो है ना हमारा वक्रता त्रिज्या है, ठीक है। ये जो किरण गई, अब यह परावर्तन के बाद मुख्य अक्ष, मुख्य अक्ष को जिस बिंदु पे काटेगी या जिस बिंदु पे काटती हुई क्या होती है, प्रतीत होती है, उसको क्या बोलते हैं? उस बिंदु को क्या बोलते हैं? एफ, यानी इस बिंदु को बोलते हैं फोकस। फोकस, वो भी क्या, मुख्य फोकस, मुख्य फोकस। इसको बाहर लिख लेते हैं, ठीक है, इसमें ज्यादा वो हो जाएगा, दिखेगा नहीं, सब ऐते पैते हो जाएंगे इसी में। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं? मुख्य, मुख्य फोकस, मुख्य फोकस। और ये तो ये होगी हमारी पांचवी बात, ठीक है। छठी बात क्या हमने बताया था कि इस फोकस और इस ध्रुव के जो बीच की दूरी है, ये वाली जो दूरी है, इसको बोलते हैं क्या? फोकस दूरी। इसको डिनोट करते हैं एफ से। क्या बोलते हैं? फोकस दूरी, फोकस दूरी। ये हो गई हमारी छठवीं बात। इतनी बात बताई। और एक और बात समझ लीजिएगा, आता है अभिलंब। अभिलंब, अभिलंब, ये क्या होता है अभिलंब? तो इसको भी समझ लीजिए भाई। ये जो गोली दर्पण है ना, गोली दर्पण, तो इस गोली दर्पण के वे दो बिंदु जो वक्रता केंद्र को मिलाते हैं, जैसे ये जो वक्रता केंद्र है वो भी लंबवत मिलाए, ठीक है, वक्रता केंद्र पर लंबवत हो, जैसे ये एक, ये यहाँ पे एक बिंदु है और एक यहाँ पे बिंदु है, इसको मिलाएंगे ना ऐसे ऐसे इसको मिलाएंगे तो इसी रेखा को हम लोग क्या बोलते हैं? अभिलंब बोलते हैं, अभिलंब, ठीक है, अभिलंब बोलते हैं इसी रेखा को, ठीक है, जो वक्रता केंद्र को मिलाती है। यानी गोली दर्पण पे वे दो बिंदु, जैसे मान लीजिए ए, ए बिंदु है और ये बी बिंदु है, यानी ये जो ए बिंदु है इनको मिलाएँगे ना तो ये वक्रता केंद्र से होकर जाएँगे, और ये वक्रता केंद्र पे क्या होते हैं, ये मुख्य अक्ष पे क्या होते हैं, लंबवत होते हैं, लंबवत होते हैं, इसीलिए इसे क्या बोलते हैं, अभिलंब। क्या बोलते हैं, अभिलंब बोलते हैं। इतनी बात क्लियर है। तो ये हमारी सातवीं बात थी, ठीक है, ये हमारी कौन सी बात थी, सातवीं बात। बस तो ये है गोली दर्पण से कुछ संबंधित परिभाषाएँ जिसको आपने समझ लिया है, ठीक है, इतना क्लियर है। चलिए अब समझते हैं चिन्ह परिपाटी का नियम। चिन्ह परिपाटी का नियम यही बताता है कि जो हमारी वक्रता त्रिज्या है, फोकस दूरी है, इनका साइन कैसा होगा, ये पॉजिटिव होते हैं, नेगेटिव होते हैं, या दर्पण पे जो हम लोग प्रतिबिंब रखते हैं, जो वस्तु रखते हैं, सॉरी प्रतिबिंब तो बनता है, वस्तु रखते हैं तो उसका प्रतिबिंब बनता है, उनकी दूरियाँ कैसी होती हैं, धनात्मक ऋणात्मक, कैसे इस पे दूरियों को मापा जाता है, उनका चिन्ह क्या होता है, वही हमें चिन्ह परिपाटी का नियम समझाता है, ठीक है। तो चलिए उसको देखते हैं चिन्ह परिपाटी का नियम। इसको इरेज करते हैं। देखिएगा चिन्ह परिपाटी का नियम कोई खास नहीं है, ठीक है। चिन्ह, चिन्ह परिपाटी का नियम, चिन्ह परिपाटी का नियम, तो जो भी हाई स्कूल तक पढ़ा है वो तो चतुर्थांश के बारे में समझता ही होगा और चतुर्थांश के बारे में जानता ही होगा कि चतुर्थांश हमारे कितने होते हैं, चार। एक ये सीधी लाइन, ऐसे एक लंबवत लाइन खींचते हैं, ऊर्ध्वाधर लाइन, ठीक है, जो हमारी कौन सी होती है, वाई एक्सिस, वाई और वाई डैश, और एक क्षैतिज रेखा खींचते हैं। कौन सी रेखा, क्षैतिज रेखा। ये क्या होता है हमारा, एक्स और एक्स डैश, इसी को हम लोग बोलते हैं चतुर्थांश, ठीक है, कोऑर्डिनेट्स इसे ही कहते हैं, ठीक है। अब इसी पे समझिएगा, हम चिन्ह परिपाटी का नियम समझाते हैं। चिन्ह परिपाटी का नियम क्या होता है कि इसी पे हमारा दर्पण होता है, ऐसे दर्पण हमारा बनता है, ये हमारा जो दर्पण है, ठीक है, इसका जो ध्रुव होता है वह इस कोऑर्डिनेट का क्या होता है, मूल बिंदु होता है। क्या होता है, मूल बिंदु होता है। यानी ये जो हमारा ध्रुव है ना P, ये कहाँ पे होता है, जीरो जीरो पे, यानी मूल बिंदु पे होता है। कहाँ पे होता है, मूल बिंदु पे। इधर से बनाएँगे तो वो कौन सा दर्पण बन जाएगा, इस साइड से बनाएँगे तो हमारा उत्तल दर्पण बन जाएगा।
इसका किधर वो होता है, पालिश अंदर की तरफ होता है, ठीक है। ये हमारा दर्पण हो गया, इसका ये दोनों का क्या हो गया, ध्रुव हो गया, ठीक है। ये जो हमारा दर्पण है कौन सा दर्पण है, उत्तल दर्पण, और ये हमारा जो दर्पण है वो कौन सा है, अवतल दर्पण, अवतल दर्पण। इतनी बात क्लियर है। चलिए अब हमने तो पीछे ब-, बता दिया कि कितनी मतलब क्या क्या होता है इस पे। ये ध्रुव हो गया, इसका एक केंद्र होगा, उसको क्या बोलेंगे, वक्रता केंद्र। इन दोनों के मध्य में हमारा क्या होता है, फोकस बिंदु होता है, ठीक है। इसके बीच की, बीच की दूरी को क्या बोलते हैं, फोकस दूरी बोलते हैं, और इन दोनों के बीच की दूरी को क्या बोलते हैं हम, वक्रता त्रिज्या बोलते हैं। वैसे ही इधर भी होगा, ये भी दर्पण का क्या होगा, एक केंद्र होगा सी, वक्रता केंद्र। इन दोनों के मध्य क्या होगा हमारा फोकस बिंदु। इसके इसके बीच की दूरी वही क्या कहलाएगी हमें, हमारी फोकस दूरी, और इसके और इसके बीच की दूरी क्या कहलाएगी, इसको मिटा देते हैं, ठीक है। और इसके इसके बीच की दूरी क्या कहलाएगी, वक्रता त्रिज्या। इतनी बात क्लियर है। ये दोनों पे होगा। हमने पढ़े होंगे आप लोग भी, जब हमने भी दस में पढ़ा था, ठीक है, तो उसमें यही बताया जाता है कि ये जो इस साइड की दूरी होती है, इस साइड वाली, यानी एक्स, ये जो मूल बिंदु है इससे दाईं तरफ वाली, दाईं तरफ वाली दूरी क्या होती है, पॉजिटिव होती है। क्या होती है, पॉजिटिव होती है। इसके ऊपर जाएंगे, ऊपर जाएंगे यानी इस एक्सिस से ऊपर जाएंगे तो ये ऊपर वाली भी क्या होती है, पॉजिटिव होती है, पॉजिटिव होती है। यानी मूल बिंदु से, मूल बिंदु से, मूल बिंदु से ले रहे हैं, ऊपर जाएंगे, ऊपर तो क्या होगा, पॉजिटिव होगा, और दाएं जाएंगे तो दाएं जाने पे क्या होगा, दाएं जाने पे क्या होगा, पॉजिटिव होगा, ठीक है। नीचे जाने पे क्या होगा, इसी मिल, मूल बिंदु से नीचे जाने पर क्या होता है, हमारी साइन क्या होता है, निगेटिव होता है, और बाएं जाने पर, बाएं जाने पे क्या होता है, निगेटिव होता है। आप समझिएगा, ये हमारा मेन एक्सिस है, अरे सॉरी, हमारा क्या है, कोऑर्डिनेट है, और इसका ये मूल बिंदु है। क्या है ये, मूल बिंदु है। इस मूल बिंदु से दाईं तरफ जाइए, यानी एक्स अक्ष की तरफ जाएंगे तो दूरी क्या होगी, पॉजिटिव होगी, और वाई अक्ष की तरफ जाएंगे यानी ऊपर जाएंगे तो दूरी क्या होगी, पॉजिटिव होगी, ठीक है। ये हमारा चिन्ह परिपाटी का नियम कहता है।
इस मूल बिंदु से नीचे की तरफ जाएंगे यानी वाई डैश की तरफ जाएंगे तो हमारा जो साइन होगा वो क्या होता है, जो भी दूरी जाएंगे वो क्या होगी, निगेटिव होगी। और इसी मूल बिंदु से बाएं की तरफ जाएंगे, इस साइड जाएंगे तो जो हमारी दूरी होगी वो क्या होगी, निगेटिव होगी। क्या होगी, निगेटिव होगी। तो अब समझिएगा अवतल दर्पण के लिए, देखिएगा अवतल दर्पण के लिए जो हमारी दूरी होगी वक्रता त्रिज्या, ये जो वक्रता त्रिज्या होगी इसकी साइन क्या होगी, इस साइड है तो क्या होगा, निगेटिव होगा। ये फोकस दूरी भी क्या होगी, निगेटिव होगी। क्या होगी, निगेटिव होगी। इसमें हम लोग हमेशा जो प्रतिबिंब, हमेशा जो वस्तु होता है उसको किस साइड रखते हैं, हमेशा बाई साइड रखते हैं, यानी वस्तु को हमेशा बाई साइड रखते हैं। वस्तु हमेशा क्या होती है, हमेशा बाएं तरफ होती है, बाएं तरफ, बाएं तरफ होती है, ठीक है। वस्तु जो होती है हमेशा बाएं तरफ होती है। बाएं तरफ मतलब वस्तु इधर ही रखेंगे, ए बी, ये हमारी क्या है, वस्तु है। क्या है, वस्तु है। तो ये वस्तु है इधर, तो इसी साइड है। और वस्तु की दूरी को हम लोग दिखाते हैं किससे, यू से। किससे दिखाते हैं, यू से। यानी जो यू होगा वो भी क्या होगा, इसमें निगेटिव होगा। क्या होगा, निगेटिव होगा। और यहां से जाएगी ऐसी किरण है, फिर इधर परावर्तन होगी, फिर एक जाएगी किरण, फिर उसका भी परावर्तन होगा, तो प्रतिबिंब भी बनेगा किस साइड, बाएं साइड ही। यानी जो हमारा वी होता है वो भी क्या होता है, निगेटिव होता है। किस में, अवतल दर्पण में। ये बातें होती हैं। यानी ये सारा चीज क्या होता है, निगेटिव होता है। बस एक कंडीशन में जब हम लोग अवतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब का बनना देखेंगे तो वहां पे आप लोग को क्लियर हो जाएगा, ठीक है। यानी ये साइन हमारा क्या होता है, निगेटिव होता है सारा चीज। वहीं उत्तल दर्पण की बात करें तो जो इधर आर है वो क्या है, एक्स अक्ष की तरफ है, दाएं साइड है, तो आर जो होगा वो क्या होगा, पॉजिटिव होगा। क्या होगा, पॉजिटिव होगा। फोकस दूरी भी इधर ही है, यानी एफ हमारे क्या होगी, पॉजिटिव होगी, पॉजिटिव होगी। अब इसके लिए भी वस्तु इधर ही रखी जाएगी, क्योंकि वस्तु इधर ही तभी तो प्रकाश जाएगा, इसका परावर्तन होगा। यानी वस्तु इधर ही रखी जाएगी तो वस्तु जो होती है हमेशा, हमने बताया ना कि वस्तु हमेशा क्या होती है, बाएं तरफ होती है। अब बाएं तरफ जाएंगे तो साइन क्या होता है, निगेटिव होता है, यानी यू का मान क्या होगा, निगेटिव होगा। क्या होगा, निगेटिव होगा। आ इसका करेंगे तो प्रतिबिंब आभासी बनता है और प्रतिबिंब इस साइड बनता है, इसमें दाएं साइड बनता है प्रतिबिंब। उत्तल दर्पण में जो प्रतिबिंब बनता है सदैव किधर बनता है, दाएं साइड बनता है, आभासी बनता है। उसमें इसका भी पढ़ लेंगे, उत्तल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब का बनना, तो वहां पे भी आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। ये टॉपिक मैंने पहले ही बता दिया, इसको दोनों ए, उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण पे प्रतिबिंबों का बनना पढ़ने के बाद पढ़े होते तो और अच्छी तरह समझ में आता, लेकिन कोई बात नहीं है, यहाँ पे भी आप लोग समझ जाइएगा, ठीक है। उतना ये टफ नहीं है, ठीक है।
बस आपको समझना है, इधर रहेगा तो इधर रहेगा तो निगेटिव, ऊपर रहेगा तो पॉजिटिव, नीचे रहेगा तो निगेटिव और दाएँ साइड रहेगा तो पॉजिटिव। तो जो हमारा प्रतिबिंब होता है उत्तल दर्पण में हमेशा दाएँ साइड बनता है, तो उसका साइन क्या होता है, पॉजिटिव होता है। क्या होता है, पॉजिटिव होता है। बस ये साइन ही दिए, इतना याद रखना है आपको, ठीक है। इतना याद रहेगा ना तो आपसे क्वेश्चन करता है कि एक दर्पण और एक लेंस है जिसकी फोकस दूरी है और फोकस दूरी है और फोकस दूरी एफ का मान है इतना, कुछ भी दे दे, माइनस पंद्रह सेंटीमीटर, माइनस पंद्रह सेंटीमीटर, तो कहेगा वह दर्पण और लेंस होगा, वह दर्पण और लेंस होगा। तो फोकस दूरी किसमें है, माइनस में, तो देख लिए यहाँ पे माइनस है, यानी ये तो कंफर्म हो गया कि अवतल दर्पण होगा। क्या होगा, अवतल दर्पण। और सेम यही चिन्ह परिपाटी का नियम होता है लेंस का भी। किसका होता है, लेंस का भी। लेंस को या ऐसे ही बनाएंगे ना, यहाँ पे इसको ऐसे कर देंगे तो ये हो जाता है अवतल लेंस, ऐसे ऐसे कर देते हैं तो वो हो जाता है उत्तल लेंस। तो उसमें भी तो यही चीजें रहेंगी, इधर माइनस होगा, उधर प्लस होगा, ऊपर प्लस होगा, नीचे माइनस होगा, उसमें भी यही सेम होता है। उत्तल दर्पण का भी, अवतल दर्पण का भी, अरे सॉरी हाँ, अवतल दर्पण का यही चिन्ह चिन्ह होता है, अवतल दर्पण का यही चिन्ह होता है, ठीक है। चलिए तो इतना नोट कर लीजिएगा और आगे हम लोग देखेंगे क्या, दर्पणों का अवतल दर्पण पे प्रतिबिंब का बनना और उत्तल दर्पण पे प्रतिबिंबों का बनना, ठीक है। और जाते जाते आपको मतलब इस वीडियो में तो बस इतना ही देखेंगे, जो अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण का पढ़ेंगे वो अगले वीडियो में देखेंगे, ठीक है। लेकिन एक लोग आप लोग को चीज दिखा रहे हैं, गोली दर्पण से प्रतिबिंब बनने के लिए नियम जो है, तीन नियम हैं कि प्रकाश की किरणें जाती हैं, तीन मतलब तीन प्रकाश की किरणें डालते हैं मैक्सिमम प्रतिबिंबों के बनने के लिए, तो उन्हीं तीनों का नियम दिया है। उस नियम को आप लोग को स्क्रीन पर दिखा दिया जा रहा है, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा। अब पढ़ने के बाद इसको पढ़कर याद रखेंगे तो जब हम लोग अगली वीडियो में जाएंगे ना, यानी अगला वीडियो हम लोग शुरू करेंगे जिसमें पढ़ेंगे प्रतिबिंबों का बनना अवतल दर्पण पे उत्तल दर्पण पे, तो आप लोग को अच्छी तरह से क्लियर हो जाएगा। तो इस नियम को आप लोग तीनों नियम को याद कर लीजिएगा, एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।